सर्दियों में हम बनाएँगे मशरूम मटर मसाला और बहुत ही अलग तरीके से आप इसे ज़रूर ट्राई करेंगे। देखिए, ग्रेवी कितनी थिक और कितनी टेस्टी लग रही है। और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम मशरूम लेंगे। ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से विंटर्स में मिल जाएँगे। सबसे पहले हम मशरूम को कट करेंगे। आप चाहें तो जो इसके नीचे के पार्ट्स होते हैं उसको हल्का सा कट कर लें। बीच से कट करके इसके कई पार्ट्स कट करें। हमने एक मशरूम में सिक्स पार्ट्स किए हैं। आप इसे अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा रख सकती हो। ऐसे ही पूरा कट कर लें और एक बड़े बर्तन में रख लें। ऊपर से बिल्कुल गर्म पानी ऐड करें। इसे हमें अच्छे तरह से वॉश करना है ताकि इसकी इम्प्योरिटीज निकल जाए। चार से पाँच मिनट के लिए इसी में छोड़ दें। आप चाहें तो इसको एक से दो मिनट में भी वॉश कर सकते हैं। अब इसे एक स्ट्रेनर में स्ट्रेन कर लें ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। स्ट्रेनर में पानी बहुत ही ईजिली निकल जाता है और इसे साइड में रख दें। अब इसे हम हल्का सा फ्राई करेंगे। एक फ्राइंग पैन या कढ़ाई में हम वन टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे। हम इसको डीप फ्राई नहीं कर रहे हैं, शैलो फ्राई कर रहे हैं। और जब ऑयल गर्म हो जाए तब इसमें स्ट्रेन की हुई मशरूम ऐड कर दें। जब मशरूम में से वाटर बिल्कुल निकल जाए तब ही इसको इसमें ऐड करें, नहीं तो इसमें बहुत ज़्यादा वाटर इसमें से निकलने लगेंगे। ये देखिए, अभी से ही इसमें वाटर हल्के निकलने लगे हैं। थोड़ी देर तक ऐसे फ्राई करें। हम इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। थोड़ी देर के बाद ये कुछ ऐसा हो जाएगा। ये देखिए, जब इसमें वाटर ऐसे निकलने लगे तो फ्लेम को हल्का सा हाई कर दें और थोड़ी थोड़ी देर पे मीडियम करते रहें। और जब मशरूम का कलर हल्का चेंज होने लगे, हल्का हल्का ब्राउन होना स्टार्ट हो जाए, उतना ही हमें इसे भुनना है। हमें इसे बहुत ज़्यादा ब्राउन भी नहीं करना है, बस ये हल्का ही ब्राउन हो, उसके बाद फ्लेम ऑफ कर दें। कि देखिए, जब ये कुछ ऐसा होने लगे फ्लेम ऑफ कर दें और सेम फ्राइंग पैन में वन टीस्पून ऑयल ऐड करें। आप बटर भी ले सकती हो। आप इस मेथड से मशरूम की सब्जी बनाएं, बहुत टेस्टी लगती है। ऑयल गर्म होने पे हम इसमें इलायची और लौंग ऐड करेंगे। आप इसमें अपने अकॉर्डिंग कोई भी सूखे मसाले जो आपको पसंद हो आप ऐड कर सकते हो, बस जीरा ना ऐड करें। और लहसुन की कलियां और टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च ऐड करेंगे। आप लहसुन और मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। आप चाहें तो इसी के साथ ही अदरक भी ऐड कर सकते हो। और कटे हुए खूब सारे प्याज ऐड करें। प्याज के अमाउंट भी आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। हमने तीन मीडियम साइज के प्याज को ऐसे बड़े पीसेस में कट कर लिया है। फ्लेम को मीडियम रखें और प्याज के हल्का हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करें। जब प्याज हल्की ब्राउन होने लगे तब इसमें कटे हुए टमाटर ऐड कर देंगे, दो से तीन टमाटर ऐड करके एक बार मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद मीडियम फ्लेम पे ढक के हम इसे कुक करना है। पहले इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब हम ढक देंगे। ढक के हम इसे तब तक कुक करेंगे जब तक टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए।
ढक्कन खोलें, अब एक स्पैचुला से इसको मिक्स करें और फिर स्पैचुला से चेक करें। अगर ये ऐसे मैश हो जा रहा है तो बिल्कुल अच्छी तरह से कुक हो गया है। एक बार इसे स्पैचुला की हेल्प से ऐसे मैश कर लें और फिर फ्लेम ऑफ़ कर दें और इसे एक बड़े बर्तन में निकाल लें। ठंडा होने के बाद अब इसे एक मिक्सचर जार में ऐड कर दें। हम इसे ठंडा होने के बाद ही यूज़ करेंगे। आप चाहें तो इसको फ्रीज में रख देंगे, बहुत ही जल्दी से ठंडा हो जाएगा। या फिर ठंडा पानी ऐड करके पीस लें, अगर आपको इसे तुरंत बनाना है तो। ठंडा करके हल्का सा वाटर ऐड करके बिल्कुल बारीक पेस्ट बना के साइड में रख दें। अब एक कढ़ाई में हम सरसों का तेल ऐड करेंगे लगभग टू टेबल स्पून। तेल की अमाउंट अब अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब इसमें जीरा ऐड करें लगभग हाफ़ टी स्पून। आप इसमें कोई भी मसाले सूखे वाले ऐड कर सकते हो। हम इसमें सिर्फ़ जीरा ऐड कर रहे हैं। जब जीरा बिल्कुल फ्राई हो जाए तब इसमें पीसे हुए प्याज और टमाटर ऐड कर दें। फ्लेम को मीडियम रखें, एक बार स्पैचुला से मिक्स कर लें। मिक्स करके टोटल हम इसे दो मिनट तक फ्राई करेंगे, ताकि जो टमाटर और प्याज है वो ऑयल में अच्छी तरह से मिक्स होके भुन जाए और बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे। ये देखिए, अब ये अच्छी तरह से भुन गया है। अब इसमें हम मसाले ऐड कर सकते हैं। हम इसे बहुत ज़्यादा देर तक भी भुनेंगे नहीं नहीं तो ये बिल्कुल ड्राई हो जाएगा। अब इसमें हम हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, इसी के साथ ही लगभग वन टीस्पून गरम मसाला ऐड करेंगे। आप चाहें तो अलग से धनिया पाउडर ऐड कर सकते हो, गरम मसाला में पहले से ही एडेड है। टेस्ट के अकॉर्डिंग रेड चिली पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग ही सॉल्ट ऐड करें। सॉल्ट ऐड करने के बाद एक बार स्पैचुला से अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने से सारे मसाले प्याज और टमाटर में मिक्स हो जाएँगे, ये देखिए। और इसे हमें तब तक भूनना है मीडियम टू लो फ्लेम पे जब तक इसमें से ऑयल ना रिलीज़ हो जाए। ऑयल अलग सा दिखने लगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। इसे भुनने में तीन से चार मिनट लग सकते हैं कि देखिए। अब ये नीचे से कढ़ाई से पकड़ने लगा है और तेल भी हल्का सा अलग सा दिखने लगा है। बीच में ही हम इसमें उबले हुए मटर ऐड करेंगे लगभग वन कप। उबले हुए मटर ऐड करने से सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। और अगर आप इसमें कच्ची मटर ऐड करना चाहते हैं तो इसको ऑयल के साथ फ्राई कर लें। उसके बाद पीसे हुए टमाटर और प्याज ऐड करें। आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। हमने ताज़ी मटर लिए हैं और लगभग टू टीस्पून दही ऐड करेंगे। आप चाहें तो मिल्क क्रीम भी ऐड कर सकते हो इसके साथ या दोनों में से कोई एक भी ऐड कर सकते हैं। दही ऐड करने से सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही परफेक्ट आता है। मिक्स करके तब तक भुनेंगे जब तक तेल बिल्कुल अलग सा ना दिखने लगे। टोटल इसे भुनने में तीन से चार मिनट लगते हैं, ये देखिए। अब ये कढ़ाई में हल्का सा नीचे से पकड़ने लगा है, जलने लगा है। इससे मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं। अब हम फ्राई किए हुए मशरूम ऐड कर देंगे।
एक बार स्पैचुला से अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मशरूम पहले से ही फ्राइड है, बस इसे मसाले में हम 10 से 20 सेकंड तक फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा देर तक फ्राई भी नहीं करेंगे। ये देखिए, फ्राई होने के बाद अब इसमें हम वाटर ऐड करेंगे। हम इसमें लगभग एक कटोरी वाटर ऐड कर रहे हैं। आप वाटर अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं, जैसी ग्रेवी आपको बनानी है। वाटर ऐड करके एक बार मिक्स कर लें। मिक्स करके एक बार फ्लेम हाई कर दें और जब ये बॉयल होने लगे तो फ्लेम को मीडियम या लो कर दें। ऊपर से लगभग वन टीस्पून कसूरी मेथी ऐड करें, इससे सब्ज़ी का टेस्ट और भी परफेक्ट आता है। मिक्स कर लें और तब तक कुक करें जब तक तेल ऊपर अलग सा न दिखने लगे। इसे कुक होने में लगभग छः से सात मिनट लग सकते हैं। पहले मिक्स कर लें और फिर इसे ढक दें। ढक के छः से सात मिनट तक कुक करेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। ढक के कुक करने से सब्ज़ी बहुत ही जल्दी से कुक हो जाती है और बहुत ही ईजिली कुक हो जाती है। ये देखिए, लगभग छः मिनट के बाद हमने इसको खोला और बीच बीच में चलाते रहे। सब्ज़ी का कलर कितना परफेक्ट आया है और ग्रेवी भी बिल्कुल थिक है। हमें ऐसी ही ग्रेवी बनानी है। आप इसमें रेड चिली पाउडर अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकती हो। ये देखिए, ग्रेवी कितनी परफेक्ट और कितनी टेस्टी दिख रही है। एक बार अच्छी तरह से मिला लें और हल्का सा एक मिनट तक कुक करें। उसके बाद फ्लेम ऑफ कर दें और फिर इसे सर्व करें। ये देखिए, ग्रेवी कितनी बढ़िया दिख रही है। आप इसे रोटी, पूरी, नान या फिर चावल के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगता है। हमारी मशरूम मसाला मटर बनकर तैयार है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.